अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे शेयर करूंगी Mughlai Paratha बनाने की रेसिपी, जो कि बनाने में बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़े की crispy सी रेसिपी है। साथ निभाइएगा। इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही मज़े की ये रेसिपी है। आप सबके कमेंट्स करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आइए चलते हैं अब अपनी रेसिपी की जानिब। Recipe Card आप नोट कर लें। सबसे पहले आधा किलो chicken का keema लिया है और इसमें शामिल करेंगे दो बड़े चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट, दो सब्ज़ मिर्चें और नमक टेस्ट के हिसाब से, आधा कप दही, दो बड़े चम्मच सुरख मिर्च के, एक बड़ा चम्मच कुटा हुआ धनिया, आधा छोटा चम्मच हल्दी और तकरीबन एक बड़ा चम्मच धनिया की टहनियाँ। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आप हाफ़ keema और हाफ़ बोटियाँ ले लें। अगर आपको chicken नहीं पसंद तो आप लैम, mutton, beef जो आपकी पसंद हो वो आप इस रेसिपी के लिए लें। और अगर आप चाहें तो आप कीमे की जगह पर दाल ले लें। Keema अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब एक पैन में तेल लेंगे और इसमें शामिल करेंगे मिक्स किया हुआ keema, तीन से चार लौंग, दो सब्ज़ और एक काली इलायची। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। कीमे को कवर किए बगैर ही पकाएंगे। कीमे को पकते हुए तकरीबन चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। कीमे ने पानी छोड़ दिया, इस पानी को हम ड्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कीमे में से पानी अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसकी आंच बंद कर देंगे और कीमे को ठंडा होने देंगे। पराठे की Dough तैयार करने के लिए हमें चाहिए दो कप मैदा, एक छोटा चम्मच नमक, दो बड़े चम्मच चीनी और तकरीबन दो बड़े चम्मच ही तेल के। पहले अच्छी तरह से इन्हें मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके इसको गूंद लेंगे। आटे को अच्छी तरह गूंदने के बाद इसमें शामिल करेंगे दो बड़े चम्मच तेल के। इस रेसिपी में आटा गूंदने के बाद ये तेल आप आटे पर ज़रूर लगाइएगा। और अब इसको कवर करके तकरीबन आधे घंटे के लिए रख देंगे।
पराठे की Filling के लिए हमें चाहिए सब्ज़ धनिया और दो कटी हुई सब्ज़ मिर्चें, एक बड़ा चम्मच अदरक, आधा प्याज, आधा टमाटर। कीमा जो हमने पकाया था वो ठंडा हो चुका है, वो भी इसमें शामिल करेंगे। गरम कीमा बिल्कुल ही इसमें शामिल नहीं करना। दो अंडे, एक छोटा चम्मच सुरख मिर्च, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा नमक। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Filling इससे ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, वरना संभालने में मुश्किल होगी। Dough को रखे हुए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है। Dough को इससे ज़्यादा सख्त या नरम नहीं लगना चाहिए। अब इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे और फिर इस तरह से इसकी पतली सी roti बेल लेंगे और फिर इसमें करेंगे कीमा की Filling और फिर इस तरह से इसे फोल्ड कर लेंगे। और लीजिए, इस तरह से हमारा एक paratha हो गया तैयार। अब हम इसे करेंगे फ्राई। पराठे को फ्राई करने के लिए एक पैन में तेल लेंगे। अगर आप चाहें तो तवे पर भी थोड़ा सा तेल लगाकर इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से फ्राई करने में ये ज़्यादा crispy और मज़े का बनेगा। एक साइड तो काफ़ी पतली है तो वो तो जल्दी से पक जाएगी। दूसरी साइड पर आटे की काफ़ी तय हैं तो इन्हें मीडियम से लो हीट पर पकाएंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाएं। गोल्डन होने पर इसे पेपर टॉवल पर निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी के बना लेंगे। roti को बेलते वक्त जितना हो सके आप इसे बारीक बेलें। बेलते वक्त अगर छोटा सा सुराख हो भी जाए तो आप उसकी फ़िक्र नहीं कीजिएगा। अंडे की वजह से Filling बाहर नहीं आएगी, अंडा उसे सील कर देगा। लीजिए, हमारे crispy से पराठे बनकर तैयार हैं। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ढेरों दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।